टॉस ने तै कर दी विल्ड कप 2023 की 4 semi-finalist टीमें घिया आपने बिल्कुल ठीक सुना विल्ड कप 2023 की 4 semi-finalist टीमें तै हो चिकियो और इसका फैसला टॉस के वक्त ही हो चुका है अगर आपको पता हो तो इंग्लैंड वर्सेस पाकिस्तान का जो मुकाबला था ये आखरी कल सकते थे उमीद थी पाकिस्तान टीम के लिए इस वर्ल्ल कप के सेमी फाइनल में जगह बनाने के लिए लेकिन जो उनके लिए सबसे खास बात थी इस मुकाबले से पहले कि उनको टॉस जीतना था लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया सिक्के ने धोखा दे दिया कप्तान बाहर आजम को और वो वर्ल्ल कप 2023 के सेमी फाइनल से बाहर हो चुके अगर हम उनके सम्मिकरण की बात करें तो टॉस से पहले ये उमीद जताई जा रही थी कि अगर पाकिस्तान टीम पहले यहां पर बल्लेबाजी करता है 500-500 स्कोर बोर्ट पे लगा देते हैं क्योंकि बाबर आजम ने अपने प्लान प्रेस कॉन्फरेंस में खोले थे कि फकर जमान इतने उबर तक टिक जाएंगे फिर मैं रिजवान हम लोग काफी अटैकिंग क्रिकेट खेलने का सोच रहे अगर पहले बल्लेबाजी आई तो लेकिन आप पर तो सिक्के ने ही धोखा दे दिया है और जो उनकी प्लानिंग थी सब धरी की धरी रह गई है क्योंकि अगर हम बात करें सिनारियो की तो उनको जो भी टारगेट इंगलाइन टीम सेट कर देगा उसको मात्र दो दसमलों दो बर में चेज करना है तो यह जो उनका सपना है वर्ल लिकप 2023 का खेलने का वो टूट चुका है और चार कनफर्म्ट सेमी फाइनलिस्टीमें मिल चुकी है जिनके आगे क्यों लग चुका है और पाकिस्तान टीम को सिक्के ने धोका दे दिया और वो बाहर हो चुके क्योंकि उनको ये मुकाबला पहले बल्ले बाजी करते हुए स्कोर बोट सेट करने का था और 287 रनों के विशाल का अंतर से इंग्लैंड को मात देने का था लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया क्योंकि वो टॉस ही आर गया और इंग्लैंड यहाँ पर इस मुकाबले में पहले नौट इंग्लैंड ओफिसली पाकिस्तान वर्ल्ड कप 2023 से बाहर हो चुका और हमें चार सेमिफाइनलिस्टीमें मिल चुकी हैं यहाँ पर आप क्यों लगा दीजे न्यूजिलैंड के आगे भी क्योंकि अब खुशकबरी आ गए यह ओफिसियल तोर पे ये इन हो चुके है सबको पता था कि practical तोर पे नौजिलैंड इन है बट mathematical calculation ए लाइफ था है mathematical calculation भी पाकिस्तान के लिए shutdown हो गए है वहीं अगर हम बात करें नौजिलैंड टीम की तो उनके लिए mathematical calculation अब कोई चरचा नहीं है अब यह पहुच चुके मिलेगा 16 नौंबर को आपको South Africa versus Australia का मुकाबला देखने को मिलेगा भारत का मुकाबला New Zealand से 1 KD Stadium में खिला जाएगा शाम सायां 2 बजे से वहीं अगर हम बात करें Australia versus South Africa का मुकाबला तो Eden Garden में ये शाम सायां 2 बजे से 16 नौंबर को ये हमारी चार सेमिफाइनलिस टीमें है जो World Cup 2023 में भाग लेने वाली हैं और हमें दोनों सेमिफाइनलों में एक दिल्चस्प मुकाबला देखने को मिल चुका तो करोडों पाकिस्तानियों को जटका लग गया है टॉस के वक्त ही क्योंकि सिक्के नहीं उनके किस्मत का फैसला मैं सुरू होने से पहले ही कर दिया है तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही आप सभी अपना ध्यान दें अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और फ्रिकेट से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले